आज हम बनाने जा रहे हैं वाइट सोस पास्ता जिसको बनाना बहुत ही इसी है बहुत कम इंग्रिडन्ट्स के साथ हम इसको अपने घर में तयार कर सकते हैं फिर आईए पास्ता बनाना शुरू करते हैं मेजरमेंट अब किसी नॉर्मल कटोरी से या ग्लास से भी कर सकते हैं ये पास्ता करीब 200 ग्राम है हमने 2 कप पास्ते में 4 कप पानी डालने के बाद हम इसमें एक छोटा चम्मच ओएल डालेंगे और आधा छोटा चम्मच इसमें नमक डाल देंगे और इसको गैस पर बोईल होने के लिए रख देंगे वही हमने दूसरी गैस पर कड़ाई में दो चम्मच ओईल डाल कर हम अपनी प्याज को ब्राउन नहीं करेंगे हलकाल का भून लेंगे अब हम इसमेे अपनी एक हमने मेडियूम साइस की सिम्ला मिर्स लिया है उसको भी हम इसमें ढालकर करीब आधा मिनदत तक भून लेंगे आधा मिनदत प्याज को और सिम्ला मिर्स को भूनने के बाद हमने कूश स्वीट कोन लिये है हमने इसको भी इसमें मिक्स कर दिया है यह फ्रोजन स्वीट कॉन है इसलिए हमें इनको पहले से बोईल करने की ज़रत नहीं है करीब एक मिनट में हमने इन तीन चीजों को भून लिया है अब हम इनको अपनी कढ़ाई से निकाल लेंगे तब तक हम बीच में अपना पास्ता चेक कर लें अब देख सकते हैं हमारा पास्ता अच्छे से बोईल होने लग रहा है करीब पाच मिनट के बाद हमने अपना पास्ता चेक किया है आप देख सकते हैं बीच में से थोड़ा कच्छा लग रहा है अभी हम इसे 2-3 मिन तक और बोईल होने देंगे और हमने अपनी चेक कर सकते हैं यह बिल्कुल मुह में घुलना नहीं चाहिए हलका खड़ा होना चाहिए हमारा पास्ते को हमने सूप चलनी की मदद से या फिर हम चावल चलनी की मदद से इसको छान लेंगे हमने दूसरी गास पर कढ़ाई को रख लिया है इसमें हमने एक चमच बटर और एक मैदा डालेंगे अब क्यास कोण फ्लोर यह था था कोण फ्लोर डाल सकते हैं मैदा में संब कुछ भी डाल शकते हैं करीब एक मिनट तक हम इसको अपनी पोणी की हल्प से लगातार भूनेंगे इसमें लम्स नहीं पढ़ने चाहिए भूनते हुए हम अपनी फ्लेम को लो कर देंगे और इसको देखो आप देख सकते हैं अब हलका सा ब्राउन होना स्टार्ट हो गया है अब हमने जिस कटोरी से पास्ति को ना पता उसी कटोरी या कप की हल्प से हम उसमें एक कप दूर डा कर्सकर के लिया है आप प्रोसेस चीज या कोई भी चीज को इसमें एड कर सकते हैं अब हम जो सबजी अपनी चौप करके लिए ती वह सबजी भी हमने इसमें डाल दी है हम इसको लगातार चलाते रहेंगे ताकि इसमें लम्स अब हम इसमें जो पास्ता रखा हुए था हम इसमें मिक्स कर लेंगे, आपने इसमें थोड़ी सी पीजा सीजनिंग ली है, इसको हम इसमें मिक्स कर देंगे, हमारा पास्ता बनकल विकुल तयार है, अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी मियोनी सोस भी हम यहीं पर एड़ कर सकते हैं, हम अपने पास्ते को अच्छे से और हमारी रेसिपी को अपने फ्रैंस के साथ शेयर कीजिए, अपने अनुभाब हमें कमेंट बोक्स में लिग का जरूर बताएं अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सबस्क्रायब नहीं किया है ठोछ इडरों करें, निर्मल स्वास करें जूड़े रहने के लिए आप सुब कर धन्य वादे